अम्रिस सरकेट शहर्टा खंडवाला की मौनिका ने पती मोहित पर उसे मार पेट कर घर से निकालने का आरोप लगाया थी पेडिता ने बताया कि देहिज के लिए कब पती उसे परिशान कर रहा है पिशलेट एक महिने से वो अपने बच्चों के साथ अपने पिता के घर पे रह रही है मौनिका ने पुलिस कमिश्टर को पत्रोलिक कर इंसाफ की गोहार लगाई मौनिका ने बताया कि 6 साल पहले उसकी शादी दिल्ली के दाबरी इलाके में रहने वाले मोहित से हुई थी पिता ने हैसित के मताबिक देहिज भी दिया था वस अश्राग घर में अपने दो बच्चों के साथ रह रही थी शादी के कुछ देर बाद ही पती ने उसे देहिज लाने के लिए परिश्चान करना शुरू कर दिया कई पर मार पिट करके उसे घर से भी निकाला गया बावज़ित इसके माईके वालों ने उसे समझा कर पती के घर वापस भीज दिया लगबग डेर महीने पहले पती ने मार पिट कर उसे घर से निकाल दिया तब से वो अपने दोनों बच्चों के साथ अपने माईके रह रही है कि मेरे सेर फाट के दिवार चे मार पूरा सेर फोल लगया थे अपने पैन को आगया मार कोट के उन मेरे पेरेंट्स फिर गए ही मैं फोन किता दस्याना तो मेनू लेके आगे अपने नाल असी थाने भी रपोर्ट दिती है और ये तक कोई कारवाई नहीं होई है मौनका डॉक्टर ओफ सोनलाल वासी विकास नगर इनने मौनका ने सनुहल फिया बयान देता है जी एदा जड़ा पती है मोहित उदेना मार्केटाई कर दा और काफी चेरतों मार्केटाई कर रहा उदेना ले एक दाजदी मंग भी कर दा पैसे भी मंग दा इनना नो कहीं द दोसी ता ठाना प्रभारी महताब सिंग ने बताया कि लड़के को ठाने बुला कर दोनों में कांसलिंग की जाए थी मोनिका है डाक्टर सोलाल खंडवाले दे रहन वाले ने इती लड़की दी शादी हो इसी दिल्ली मोह उतना आधे लड़के ना बच्चे विया दो इनना दे नहीं है तो कोई दो मैमिया में जी दा फैमिली डिस्प्यूट है हूँ मोनिका ने कमिशनर साफ दे पेशो के अमिस सरसे राजिव शर्मा जीवे पंजाब टीवी